Hi guys, welcome to Current Affairs Funda. मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में हम 22 और 23 November के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करेंगे। चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। Which small finance bank has launched a unique savings account called EVA for women? The correct answer is option D. Equitas Small Finance Bank ने महिलाओं के लिए ईवा नामक एक अनोखा बचत खाता शुरू किया है। और फ्रेंड्स, जो ये ईवा सेविंग अकाउंट है ये सभी महिलाओं के लिए है, चाहे सैलरीड हो, home makers, business women, senior citizen, trans women या फिर नॉन रेजिडेंट वीमेन। और फ्रेंड, जो ये सेविंग अकाउंट है इसमें सेवन परसेंट इंटरेस्ट के साथ साथ महिला डॉक्टर के साथ अनलिमिटेड टेली कंसल्टेशन फैसिलिटी भी इसमें प्रोवाइड कराई जा रही है। इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक का हेडक्वार्टर्स है चेन्नई इन तमिलनाडु और टैगलाइन है इसकी इट्स फन बैंकिंग। और फ्रेंड्स, एक Current Affairs आप ये भी याद रखना कि जो इंडियन वुमेन क्रिकेटर हैं स्मृति मंधाना, ये इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक की ब्रांड एम्बेसडर हैं। साथ ही अगर स्मृति मंधाना से जुड़े हुए और Current Affairs की बात करें तो फ्रेंड्स, प्लेयर स्पोर्ट जो कि एक फैंटेसी स्पोर्ट्स गेमिंग ऐप है, इसकी भी ये ब्रांड एम्बेसडर हैं। साथ ही भुवनेश्वर कुमार भी इसके ब्रांड एम्बेसडर हैं, player sport. India's first moss garden has been developed in which city? The correct answer is option D. तो भारत का पहला मॉस गार्डन उत्तराखंड के नैनीताल शहर में विकसित किया गया है। और फ्रेंड्स, इसका उद्घाटन किया है waterman of India Rajendra Singh ji ने। मॉस फ्लावरलेस प्लांट होते हैं जिन्हें हम सरल भाषा में काई भी बोलते हैं। तो कई प्रकार के ये होते हैं। इसमें एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टी पाई जाती है। इसी वजह से फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में सोल्जर्स के घाव ढकने या भरने के लिए इसका इस्तेमाल किया गया, क्योंकि फ्रेंड्स कॉटन के मुकाबले तीन गुना तेजी से मॉस लिक्विड को एब्जॉर्ब करती है। ये बायोलॉजिकल इंडिकेटर की तरह भी काम करती है। Comptroller and Auditor General of India Girish Chandra Murmu has been elected as External Auditor of Inter Parliamentary Union IPU. Where is the headquarters of IPU located? The correct answer is option D. तो भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक यानी कैग गिरीश चंद्र मुर्मू को अंतर संसदीय संघ के बाहरी लेखा परीक्षक के रूप में चुना गया है। तो फ्रेंड्स, जो ये अंतर संसदीय संघ है आईपीयू, इसका मुख्यालय है जिनेवा इन स्विट्जरलैंड में और ये तीन साल के लिए चुने गए हैं। जो फ्रेंड्स ये आईपीयू है इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन, इसमें 179 कंट्रीज़ की पार्लियामेंट इसकी मेंबर, मेंबर, मेंबर हैं और 1889 में फ्रांस और यूनाइटेड किंगडम द्वारा इसको इस्टेब्लिश किया गया था। यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली में इसको परमानेंट ऑब्जर्वर स्टेटस प्राप्त है।
Which state will distribute cattle to the beneficiaries under YSR Cheyutha scheme? The correct answer is option D. तो वाई एस आर चेयुथा इस योजना के तहत आंध्र प्रदेश राज्य में लाभार्थियों को पशु वितरित किए जाएंगे। और फ्रेंड्स, इसके तहत स्टेट गवर्नमेंट पहले काउज, बफेलोज, गोट्स, सीप्स ये सभी खरीदेगी, फिर उसको जो भी इस योजना के तहत बेनिफिशरीज हैं उनको, अ, उनको देगी। और आंध्र प्रदेश के सीएम हैं वाई एस जगन मोहन रेड्डी, यहाँ के गवर्नर हैं विश्वभूषण हरिचरण और यहाँ की कैपिटल है अमरावती। फ्रेंड्स, जहाँ भी स्कीम में आपको वाई एस आर दिखे तो आंसर उसका आंध्र प्रदेश ही होगा, क्योंकि जो इनके पिताजी थे वो पहले यहाँ के, अ, चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं, अब तो नहीं है वे, अ, क्योंकि उनका एक एक्सीडेंट हो गया था उसकी वजह से, अ, उन, वो एक्सपायर हो गए थे। तो इनके पिताजी का नाम था वाई एस आर राजशेखरा रेड्डी। तो इन्हीं के नाम पर ये योजनाएं चलती आ रही हैं। आंध्र प्रदेश की फ्रेंड्स बात करें तो ये तेलंगाना, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, तमिलनाडु और कर्नाटका राज्य से अपना लैंड बॉर्डर शेयर करता है। और फ्रेंड्स, ये भी आप याद रखना कि गुजरात के बाद second longest coast line Andhra Pradesh की है। और फ्रेंड्स, ये पहला स्टेट है जो कि लिंग्विस्टिक बेसिस पर फॉर्म किया गया था या स्थापित किया गया था 1 अक्टूबर 1953 को इसका गठन किया गया था। Which shrine board has bagged the first prize of the National Water Awards 2019? The correct answer is option B. तो श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड को राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2019 में प्रथम पुरस्कार मिला है। और फ्रेंड्स, जो ये वैष्णो देवी माता का मंदिर है ये फ्रेंड्स कटरा में है, आप सभी जानते हैं, लेकिन किस माउंटेन्स पर है? तो ये है फ्रेंड्स त्रिकुटा माउंटेन्स, त्रिकुटा पर्वत पर है ये जो ये माता वैष्णो देवी का मंदिर है। तो ये पूछा जाता है एग्जाम में, याद रखना। साथ ही फ्रेंड्स ये भी पूछा जाता है कि जो, अ, आसाम के गुवाहाटी में जो कामाख्या टेम्पल है, कामाख्या देवी टेम्पल है, ये किस हिल पर है? तो फ्रेंड्स ये है नीलाचल हिल पर। तो ये दोनों पॉइंट आप याद कर लेना, इनको लिख लेना, ये स्टैटिक जीके में काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। The government of India and which bank signed a 120 million dollar project to improve and modernize the transport sector of Meghalaya? The correct answer is option A. Meghalaya के परिवहन क्षेत्र में सुधार और आधुनिकीकरण के लिए भारत सरकार और वर्ल्ड बैंक ने 120 मिलियन डॉलर की परियोजना पर हस्ताक्षर किए हैं।
मेघालय के सीएम है कॉनरेड संगमा, यहाँ के गवर्नर हैं सत्यपाल मलिक और कैपिटल है शिलोंग। और फ्रेंड्स, शिलोंग को स्कॉटलैंड ऑफ द ईस्ट कहा जाता है। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है अगर आप एसएससी की तैयारी कर रहे हैं। साथ ही फ्रेंड्स, हेडक्वार्टर्स देख लेते हैं। वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर्स है वॉशिंगटन डीसी में। न्यू डेवलपमेंट बैंक, जिसे कि ब्रिक्स बैंक भी कहा जाता था, इसका हेडक्वार्टर्स है in Shanghai China. Asian Development Bank का हेडक्वार्टर्स है मनीला या फिर मंदलुयोंग इन फिलीपींस। और Asian Infrastructure and Investment Bank का हेडक्वार्टर्स है Beijing in China. SITMEX 2020, a trilateral naval exercise, does not include which country? The correct answer is option B. तो फ्रेंड्स, त्रिपक्षीय नौसेना अभ्यास सिटमैक्स 2020 में श्रीलंका देश शामिल नहीं है। इसमें इंडिया, सिंगापुर, थाईलैंड ये तीनों कंट्रीज इस एक्सरसाइज में शामिल है और अंडमान सी में ये एक्सरसाइज हाल ही में कंक्लूड हुई है। फ्रेंड्स, जो ये एक्सरसाइज है तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शांग्रीला डायलॉग, जो कि जून 2018 में हुआ था, तो यहाँ पर इस एक्सरसाइज को करने की बात कही थी। जो ये शांग्रीला डायलॉग है ये सिंगापुर का एक होटल है शांग्रीला, उसके नाम पर है, क्योंकि यहीं पर यह कॉन्फ्रेंस होती है। इसे International Institute for Strategic Study यानी आईआईएसएस ये कंडक्ट कराती है। ये एक इंटर गवर्नमेंटल सिक्योरिटी फोरम है। Sahitya Akademi awardee Devi Priya, who passed away recently, was the poet of which language? The correct answer is option C. Sahitya Akademi, Sahitya Akademi पुरस्कार विजेता देवी प्रिय, जिनका हाल ही में निधन हो गया, ये तेलुगु भाषा के कवि थे। और फ्रेंड्स, इनको 2017 में साहित्य अकेडमी अवार्ड भी मिला था इनकी बुक गाली रंगू के लिए। वैसे इनका नाम जो है वो है शेख ख्वाजा हुसैन। और फ्रेंड्स, एक बात आप और याद रखना कि छह क्लासिकल लैंग्वेजेस हैं। तमिल, जो कि सबसे पहले जिसको क्लासिकल स्टेटस दिया गया था 2004 में, फिर संस्कृत, फिर कन्नड़ा, फिर तेलुगु, फिर मलयालम और फिर उड़िया, जिसे 2014 में मिला था। तो फ्रेंड्स याद रखना, तमिल 2004 और उड़िया 2014, ये दोनों पूछे जाते हैं एग्जाम में। Which organization launched an initiative called Team Hello to counter information on COVID-19 vaccine? The correct answer is option D. तो यूनाइटेड नेशंस ने कोविड नाइन्टीन वैक्सीन पर गलत सूचना का सामना करने के लिए टीम हेलो नामक एक पहल शुरू की है। आपको पता होगा कि वैक्सीन से रिलेटेड कई सारी मिस इन्फॉर्मेशन, अम, फैल रही हैं, तो उसी को टैकल करने के लिए यूनाइटेड नेशंस ने टीम हेलो इस इनिशिएटिव को स-, शुरू किया है।
Interpol and the World Customs Organization conducted Operation Thunder against which of the following? The correct answer is option C. Interpol और विश्व सीमा शुल्क संगठन ने इन्वायरमेंटल क्राइम्स के खिलाफ ऑपरेशन थंडर का आयोजन किया है। फ्रेंड, जो ये ऑपरेशन थंडर 2020 है, ये इस सीरीज़ का फोर्थ ऑपरेशन रहा इस साल 2017 से ये चला आ रहा है। इसको इंटरपोल और वर्ल्ड कस्टम्स ऑर्गेनाइजेशन, जो बाकी कंट्रीज़ हैं उनके साथ मिलकर इसको ऑपरेट करती हैं। तो भारत में भी ऑपरेट किया गया और कई इसमें रेड सैंडलवुड इसमें पकड़े गए हैं जिन्हें कि संयुक्त अरब अमीरात भेजा जाना था। 59th Annual Conference of Indian Society of Aerospace Medicine was held in which city? The correct answer is option B. Indian Society of Aerospace Medicine का उनसठवां वार्षिक सम्मेलन बेंगलुरु शहर में आयोजित किया गया। और फ्रेंड्स, इसको इनोग्रेट किया air chief marshal R K S Bhadauria को, भदौरिया जी ने, जो कि chief of the air staff हैं हमारे भारत के। और फ्रेंड्स, ये भी याद रखना, इंस्टीट्यूट ऑफ एरोस्पेस मेडिसिन ये बेंगलुरु में है। Who won Linz Open tennis tournament title? The correct answer is option D. तो एरिना सबलेंका, इन्होंने लिंज ओपन टेनिस टूर्नामेंट का खिताब जीता है। और फ्रेंड, जो ये लिंज ओपन टेनिस टूर्नामेंट है ये ऑस्ट्रिया में होता है। Recently US Centers for Disease Control and Prevention has discovered Chapare virus in which country? The correct answer is option C. तो हाल ही में अमेरिका के रोग नियंत्रण और रोकथाम केंद्र ने बोलीविया देश में चैपर वायरस की खोज की है। इसको चैपर बोलिए या चैपरे या फिर चपारे, कुछ भी बोलिए, ठीक है। अच्छा, और फ्रेंड्स, इस जो ये वायरस है इसका नाम ये चैपर क्यों है? क्योंकि फ्रेंड्स बोलीविया में एक रीजन है जिसका नाम है चैपर, तो उसी के नाम पर ये वायरस जो है इसका नाम दिया गया है, क्योंकि यहीं पर ये डिटेक्ट, यहीं पर ये वायरस जो है डिस्कवर किया गया है। अच्छा, तो ये जो वायरस है ये अरेना वायरस इस फैमिली से बिलोंग करता है और काफ़ी इन्फेक्शियस ये वायरस है। और इसका जो ट्रांसमिशन होता है ह्यूमंस में, तो वो तब होता है जब कोई ह्यूमन इन्फेक्टेड रैट्स या फिर रोडेंट्स के डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में आता है। World Anti Microbial Awareness Week is celebrated annually from which date to which date? The correct answer is option C. विश्व रोगाणुरोधी जागरूकता सप्ताह प्रतिवर्ष 18 से 24 November तक मनाया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड।
और ये याद रखना कि एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस ये क्या होता है? एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस तो फ्रेंड्स ये तब होता है जब बैक्टीरिया, वायरसेस, फंगी और पैरासाइट्स ये इतने पावरफुल हो जाते हैं कि जब भी आप कोई मेडिसिन लें तो इन पर मेडिसिन का कोई असर नहीं होता है और काफ़ी मुश्किल हो जाता है इन सबको ट्रीट करना। अगर कोई वायरस हो आपकी, कोई सिंपल भी वायरस हो आपकी बॉडी में तो उसको भी ट्रीट करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है, इम्यूनिटी इतनी वीक हो जाती है, तो यह इससे डेथ तक भी हो जाती है। ठीक है फ्रेंड्स, और जो ये आपकी एंटोमाइक्रोबियल्स हैं ये इसी डिजीज़ को फाइट करने के लिए बनाई जाती हैं। अब देखते हैं फ्रेंड्स आज के इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स। तो भारती एयरटेल 4.55 करोड़ रुपए में सौर ऊर्जा कंपनी अवादा एम एच बुल्दाना में 5.2 प्रतिशत हिस्सेदारी का अधिग्रहण करेगी। यूनाइटेड किंगडम ने 2030 से नई पेट्रोल और डीजल कारों की बिक्री पर प्रतिबंध लगाने का फैसला किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भूटान में रुपे कार्ड चरण टू का शुभारंभ किया है। भारत और कजाकिस्तान के बीच विदेश कार्यालय परामर्श का सातवां दौर आयोजित किया गया। अंतर्राष्ट्रीय पुरुष दिवस 19 November को मनाया जाता है। अब देखते हैं फ्रेंड्स प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. Satkosia tiger reserve is located in which state? Orissa. Salar Jung museum is located in which city? Hyderabad. Manoj Sinha is the lieutenant governor of which UT? Jammu and Kashmir. Who is the author of the book A Song of India? Ruskin, Ruskin Bond. Devi Ahilyabai Holkar International Airport is located in which state? Madhya Pradesh. अब देखते हैं फ्रेंड्स आज के assignment questions. Bhoramdev wildlife sanctuary is located in which state? Bolivia is located in which continent? Radhakrishna Mathur और R K Mathur is the lieutenant governor of which UT? Name the member countries of Five Eyes Intelligence Alliance. Kalaburagi airport is located in which state? तो फ्रेंड्स इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आप हमेशा हमेशा की तरह कमेंट बॉक्स में ज़रूर प्रोवाइड करें। और फ्रेंड्स अगर आपको हमारे क्वेश्चंस का कंटेंट, हमारा एक्सप्लेनेशन अच्छा लगता है तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और फ्रेंड्स जिस भी ग्रुप में आप जुड़े हुए हों, चाहे व्हाट्सएप या फिर फेसबुक, इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। इतना फेवर आप हमें ज़रूर कीजिएगा। और साथ में आप सभी Current Affairs Funda को टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप एंड टेलीग्राम पर शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं फ्रेंड्स कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thank you guys.